Movie का स्टार्ट एक एनिवर्सरी पार्टी से होता है, जहां हमें एक हैप्पीली मैरिड कपल जेन और जेक दिखाए जाते हैं। लगता तो ऐसे ही है कि दोनों हैप्पीली मैरिड हैं, पर तभी रिवील होता है कि 10 साल पहले दोनों का divorce हो गया था। जेक ने जेन को चीट करके एक कम उम्र लड़की एग्नेस से शादी कर ली थी, पर जेन अब इस सबको भुला के बहुत आगे बढ़ चुकी है। जेन सक्सेसफुली एक बेकरी चलाती है और उसने अपने तीन चिल्ड्रन गैबी, लूक और लॉरेन को अकेले ही बड़ा किया है। जेन के घर पहुंचने पर गैबी कॉलेज जाने के लिए निकल पड़ती है, जिसे पैकिंग में लॉरेन और उसके फियांसे हार्ले ने हेल्प की थी। गैबी के जाने के बाद जेन बहुत अकेले पड़ जाने वाली है, जिसकी वजह से उसकी दोनों डॉटर्स उसके लिए कुछ परेशान भी हैं। पर जेन का कहना था कि वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन जेन सच में अकेली थी। इस एज में अब उसे किसी की जरूरत थी जो उसे संभाले और उसकी केयर करे, पर जैक तो उसे छोड़ के अपनी यंग वाइफ के साथ एंजॉय करने में बिजी था। अगले दिन जेन बेकरी में अपने आर्किटेक्ट एडम से मिलती है, जो उसके न्यू घर के डिजाइन लेके आया था। जेन वो देख के बहुत एक्साइटेड हो जाती है, क्योंकि एडम ने बिल्कुल वैसा ही घर डिजाइन किया था जैसा जेन चाहती थी। बाकी चेंजिंग के लिए दोनों नेक्स्ट टाइम 8:30 मिलने का प्लान करते हैं। इसके बाद जेन डेंटिस्ट के पास जाती है तो वहाँ एलिवेटर में उसे जेक अपनी वाइफ और सन के साथ मिल जाता है, जो कि दोनों के लिए एक ऑकवर्ड मोमेंट होता है। मजीद ये कि जेन जैक के हाथ में देखती है कि वो और उसकी वाइफ फर्टिलिटी डॉक्टर के पास से आए हैं, यानी वो दोनों एक और बेबी प्लान कर रहे हैं। रात जेन अपना एक्सपीरियंस अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करती है, जो उसे एडवाइस करती है कि उसे अब दोबारा डेट करना शुरू कर देना चाहिए। अब उस पे बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं है और सब कुछ नॉर्मल हो चुका है, उसे अब अपने बारे में सोचना चाहिए। पर जेन उनसे एग्री नहीं करती, हालांकि अंदर ही अंदर वो खुद भी ये जानती है कि उसे पार्टनर की जरूरत है। जेन अपने सन की ग्रेजुएशन सेरेमनी के लिए उसकी सिटी पहुंचती है, जहां जैक अपनी वाइफ के बीमार होने की वजह से अकेला आता था। जेन का प्लान तो अपने बच्चों के साथ डिनर करने का था, पर वो सब अपनी पार्टी के लिए चले जाते हैं, जबकि जेन यहाँ अकेली रह जाती है। पहले तो उसे बहुत बुरा फील होता है, पर फिर वो अकेले ही जाके एंजॉय करने का डिसाइड करती है। जब वो डिनर करने पहुंचती है तो टेबल अभी सेट ना होने की वजह से वो बार में जाके बैठ जाती है। वहाँ उसे जैक मिलता है। दोनों के अकेले होने की वजह से वो दोनों अपना पुराना टाइम याद करने लगते हैं, जो दोनों के लिए ही बहुत इंटरेस्टिंग होने लग जाता है। इसलिए दोनों वहीं बैठे बातें करते हुए डिनर करते हैं और बहुत ज्यादा ड्रिंक कर लेते हैं, जिसके बाद जैक जेन को डांस के लिए मना लेता है। ड्रंक होने की वजह से दोनों सिर्फ डांस ही नहीं करते, बल्कि रूम में जाके फक भी कर लेते हैं, ये भूलते हुए कि दोनों डिवोर्स्ड हैं। उस वक्त तो फीलिंग्स में बह के दोनों ऐसा कर लेते हैं, पर फिर बाद में जब जेन को एहसास होता है कि उन्होंने कितना गलत किया, वो बहुत परेशान हो जाती है। लेकिन जैक का कहना था ये बहुत ही कमाल था और उन दोनों को ये और करना चाहिए। बहुत टाइम बाद थी सही, पर उन दोनों ने अच्छा टाइम गुजारा है। अब मजीद इस बारे में ना सोचते हुए जेन अपने सन की ग्रेजुएशन पार्टी में चली जाती है। उसके बाद लंच के दौरान जैक अपने बच्चों के सामने जेन की तारीफ करता है कि कैसे उसने जैक के बगैर भी इनकी इतनी अच्छी अपब्रिंगिंग की है। उसके बाद गैबी कहती है कि वो बहुत खुश है कि बहुत टाइम बाद ही पर वो सब एक नॉर्मल फैमिली की तरह लंच कर रहे हैं, ऐसे जैसे कभी कुछ हुआ ही नहीं था। इस पर वो सभी बहुत इमोशनल हो जाते हैं, पर जेन अपने बच्चों को बाय करती वापस घर आ जाती है, जहां वो Adam से मिलती है, जिसके साथ वो अपनी मीटिंग बिल्कुल भूल चुकी थी। जेन तो जॉगिंग करने के लिए निकली थी, इसलिए Adam उसे वापस घर तक ही लिफ्ट देता है। तभी जेन उसके रेडियो पे सुन लेती है कि वो divorce के बाद अपने आप को नॉर्मल करने के लेसन्स ले रहा है, जिस पर जेन उसे अपना एक्सपीरियंस बता के काम डाउन करने की कोशिश करती है। दोनों जेन के घर पहुंच के डिजाइन पे बात कर ही रहे होते हैं कि वहाँ जैक आ जाता है, जिसे जेन के साथ इतने नॉर्मल वे में बात करते देख के Adam विश करता है कि हर डिवोर्स्ड कपल का आपस में ऐसा ही बिहेवियर हो, पर वो बेचारा क्या जानता था कि असल में क्या खिचड़ी पक रही है। उसके जाने के बाद जैक जेन से उसकी कॉल्स और मैसेजेस इग्नोर करने की वजह पूछता है। जेन वो ही कहती है जो कोई भी नॉर्मल इंसान कहेगा कि जो कुछ उनके बीच में हुआ वो गलत था और उन्हें वापस से नहीं मिलना चाहिए, पर जैक उसे कन्विंस करने में लगा होता है कि जो हुआ उसे दोनों ने एंजॉय किया, लाइफ उन्हें एक और चांस दे रही है और उन्हें इसका पूरा मौका उठाना चाहिए। उन्हें किसी को बताने की जरूरत नहीं है, वो दोनों बस सीक्रेटली रिलेशन रख के देख सकते हैं कि लाइफ उन्हें कहाँ ले जाना चाह रही है। इस सब में जैक जेन के अकेले होने को स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनाते हुए उसे मनाने में कामयाब हो जाता है, जिसके बाद वो उसे उठाते हुए बेडरूम में ले जाता है और दोनों फिर से intimate होते हैं। हर बार ऐसा करके जेन गिल्ट में चली जाती है, पर ना चाहते हुए भी वो इस सबको बहुत एंजॉय कर रही थी, इसलिए उसे खुद को रोकना बहुत मुश्किल हो रहा था। जाने से पहले जैक जेन से कहता है कि अगर सब ऐसा ही चलता रहा तो इन दोनों को और क्या चाहिए। अब इन दोनों के बीच वो मसले भी नहीं है जो पहले थे। दोनों ना बिजी हुए ना अपने काम की वजह से एक दूसरे को इग्नोर कर रही हैं। इनके बीच अब कम्युनिकेशन इश्यूज भी नहीं है। इन शॉर्ट ऐसा कोई मसला नहीं है जिसकी वजह से दोनों ने divorce लिया था। जेन तो अभी भी गिल्ट में ही होती है, जबकि जैक तो सातवें आसमान पे पहुंचा होता है। रात अपनी गिल्ट कुछ कम करने के लिए जेन अपना ही अजीब सा सीक्रेट अपने फ्रेंड से शेयर करती है, जो उसे रोकने के बजाय मजीद ऐसा ही करने को कहते हैं। उनका कहना था कि जेन कुछ गलत नहीं कर रही, ये बस एग्नेस के साथ अदले का बदला हो रहा है। पहले उसने जेन के हस्बैंड को फक किया, अब जेन उसके हस्बैंड को कर रही है। इसलिए जेन को बिल्कुल भी गिल्ट में जाने की जरूरत नहीं है और बस अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाहिए। ये सब सुन के जेन कुछ हद तक नॉर्मल हो जाती है। नेक्स्ट डे उसे बेकरी में एडम की कॉल आती है क्योंकि वो फिर से उसके साथ अपनी मीटिंग भूल गई थी। वो फौरन एडम के पास पहुंचती है और उससे माफी मांगती है। एडम उसे उसके घर का एक प्रैक्टिकल व्यू देता है जो देख के जेन काफी इमोशनल हो जाती है। तभी उसे जैक की कॉल भी आती है पर वो कॉल अवॉइड कर देती है। वहाँ जैक का बेटा उसके वॉशरूम में फोन यूज करने पर उसकी शिकायत एग्नेस से लगा देता है। यहाँ हम देखते हैं कि जैक एक बहुत ही मुश्किल और स्ट्रेसफुल लाइफ गुजार रहा है क्योंकि ना तो उसका बेटा और ना ही उसकी वाइफ उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। मीटिंग के बाद जेन एडम को अपने घर डिनर पे ले जाती है, जहाँ दोनों डिनर एंजॉय करने के साथ साथ एक दूसरे की कंपनी को भी बहुत एंजॉय करते हैं। एडम जेन को बताता है कि उसकी वाइफ अब उसके बेस्ट फ्रेंड की वाइफ है और ये उसके लिए बहुत हार्ट ब्रेकिंग था। उसने अपनी वाइफ के साथ साथ अपना बेस्ट फ्रेंड भी खो दिया। फिर वो जेन और जैक की तारीफ करता है कि वो दोनों ऐसे divorce के बाद भी कितने नॉर्मल हैं, लेकिन जेन उसे कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है। वहाँ जैक जेन की तरफ से कोई रिस्पॉन्स ना आने पर उसके घर पहुँचता है और उन दोनों को ऐसे हंसते हुए बातें करते देख के बहुत जेलस फील करता है। एक अच्छा टाइम गुजारने के बाद जैसे ही एडम जेन के घर से निकलता है, वहाँ जैक पहुँच जाता है जो वापस से जेन के क्लोज आने की कोशिश करता है, पर जेन उसे रोक देती है कि अभी उसका मूड नहीं है। इस पर जैक बस वहाँ उसकी कंपनी एंजॉय करने के लिए रुक जाता है। जेन शावर लेने लगती है और जैक उसके पास बैठा अपने मसले बताता है कि कैसे एग्नेस को डेस्परेटली बेबी चाहिए पर ये पॉसिबल नहीं हो पा रहा। जैक को अपनी लाइफ में सुकून चाहिए जो कि उसके घर में उसे बिल्कुल नहीं मिल रहा। फिर जैक जेन को मैरिजुआना शॉट देते हुए याद करवाता है कि कैसे वो दोनों हॉट टब में आइसक्रीम के साथ एंजॉय करते थे, पर जेन इस वक्त लेने से मना कर देती है, इसलिए जैक उसे एक ड्रॉर में रख देता है। फिर उससे एडम की बात करने लगता है। वो कहता है कि वो आदमी की आंख तो पहचान सकता है और एडम की आंखों में जेन के लिए दोस्ती से बहुत कुछ ज्यादा नजर आ रहा है। बात लेने के बाद जेन जैक को वहाँ से जाने को कहती है, पर एक बार फिर से दोनों अपनी फीलिंग्स को रोक नहीं पाते और किस करना शुरू हो जाते हैं। तभी जेन को किसी की कॉल आ जाती है। वो गैबी होती है जो उसे लूक की ग्रेजुएशन पार्टी के बारे में बताती है। अगले दिन जेन अपॉइंटमेंट के बगैर अपने साइकोलॉजिस्ट से मिलने जाती है और उसे अपनी सारी सिचुएशन बताते हुए एक सही ओपिनियन देने को कहती है। जेन का साइकोलॉजिस्ट भी उसे फ्लो से चलने का आइडिया देता है और कहता है कि उसे अपनी लाइफ को एक्सप्लोर करने की जरूरत है और बस लाइफ उसे जहाँ ले जा रही है वो वहाँ जाती जाए, इसमें कुछ बुरा नहीं है। आखिर में हर्ट कोई भी नहीं होगा। उसे एडवाइस मिलने पर जेन की गिल्ट बिल्कुल खत्म हो जाती है और वो खुद जैक को मिलने बुलाती है। दोनों एक होटल में पहुंचते हैं जहां लॉरेन और हार्ले लंच के लिए गए होते हैं। हार्ले उन दोनों को साथ देख लेता है, बस ये नहीं उन्हें किस करते भी देख लेता है। वो लॉरेन को तो इस बारे में कुछ नहीं बताता पर खुद बहुत परेशान हो जाता है। रूम में जाके भी जेन और जैक रोमांस करने लगते हैं और जेन को ऐसा इतना ओपन होता देख के जैक खुशी से बेहोश ही हो जाता है। फिर डॉक्टर को रूम में जाते देख के हार्ले और हैरान हो जाता है और उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा होता कि हो क्या रहा है। डॉक्टर के जाने के बाद जेन और जैक बस लंच एंजॉय करते हैं। तभी जेन को एडम की कॉल आती है जो उसे अपने साथ फेस्टिवल में चलने के लिए इनवाइट करता है, पर जैक के कहने पर जेन उसे मना कर देती है क्योंकि एग्नेस रात बिजी होने वाली है और जैक जेन के साथ और टाइम गुजारना चाहता है। इसके बाद जेन रात के डिनर की तैयारियां करने लग जाती है। वो बहुत ही फैंसी वे में सब तैयार करती है और बहुत ही एक्साइटेड भी होती है, लेकिन एग्नेस घर से जाती ही नहीं है, ना ही वो जैक को इतना मौका देती है कि वो जेन को इस बारे में इन्फॉर्म कर सके, जिस पर जेन डिसहार्ट हुई सब वहीं छोड़ के सोने चली जाती है। अगले दिन सब बच्चे घर आ जाते हैं। जैक लूक को घर छोड़ने आता है तो सिचुएशन कुछ अजीब हो जाती है। जेन सबको बताती है कि वो पार्टी पे एडम को अपनी डेट के तौर पे ला रही है। सब ये सुन के एक्साइटेड हो जाते हैं सिवाय जैक के। हार्ले को ये सब समझ तो आ रहा होता है पर वो कुछ बोलता नहीं है। जैक जेन को बात करने अलग ले जाता है जहां वो रात ना आने की वजह बताते हुए माफी मांगता है, लेकिन जेन कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थी। वो इस सबसे तंग आ गई थी और इस सबको रोकने का फैसला करती है। फिर जैक के वहाँ से जाते ही वो हार्ले को भी सब कुछ अपने तक रखने को कहती है। जेन जब पार्टी में जाने के लिए रेडी हो रही होती है तो ड्रॉर में मैरिजुआना शॉट देख के वो उसे पी लेती है, जिसके बाद वो एडम के सामने अजीब तरह बिहेव करने लगती है। फिर पार्टी के अंदर जाने से पहले वो एडम को भी पिला देती है। दोनों ही अपने होश खोते हुए पार्टी में हद से ज्यादा एंजॉय करते हैं। उन दोनों को साथ ऐसे खुश देख के जैक हद से ज्यादा जेलस होता है पर कुछ कर भी नहीं पाता। फिर जेन के साथ उसे ऐसे क्लोज होते हुए डांस करते देख के एग्नेस गुस्सा हुए वहाँ से चली जाती है। वहाँ जेन एडम के साथ एक बहुत ही अच्छा टाइम गुजारती है। दोनों जेन की बेकरी में जाके साथ बेक करते हुए एक दूसरे में खो से जाते हैं, जिसके बाद एक बहुत ही क्यूट और रोमांटिक किस शेयर करते हैं। अगली सुबह जेन देखती है कि उसके सारे बच्चे उसी के घर हैं। तभी गैबी जैक को घर के बाहर कार में सोया देखती है। जेन जब आके उससे बात करती है तो जैक उसे बताता है कि वो एग्नेस को छोड़ आया है, पर जेन जैक को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थी। पीछे से सब आके जैक को वहाँ देख के खुश होते हैं और जेन को उसके यहाँ रहने के लिए मना लेते हैं। जैक इस सारे टाइम में जेन को इम्प्रेस करने की कोशिश करता रहता है, लेकिन किसी भी बात का कोई फायदा नहीं होता। सब एक अच्छा फैमिली टाइम गुजारते हैं जो इनके बच्चे बहुत टाइम से चाहते थे, लेकिन जेन इस सबसे खुश नहीं थी। रात जेन Adam से वीडियो कॉल पे बात कर रही होती है और सबके रूम में जाने पर जेक जेन के रूम में चला जाता है। उस टाइम Adam और जेन दोनों वॉशरूम गए हुए थे, पर वीडियो कॉल चल रही थी। जैक नेकेड होके बेड पे वीडियो कॉल के सामने लेट जाता है, जो देख के Adam और जेन दोनों ही चीखने लगते हैं और उनकी आवाजों से सब रूम में आ जाते हैं। जेन और जैक रिवील करते हैं कि वो दोनों वापस से साथ टाइम गुजार रहे थे, पर जेन को ये वर्क करता नजर नहीं आया, इसलिए उसने सब रोक दिया। ये सुन के सब शॉक हुए लॉरेन के घर रहने चले जाते हैं। अगले दिन हिम्मत जमा करते हुए जेन उसके पास जाके सब क्लियर करते हुए उसे माफ करने को कहती है। अपने बच्चों के साथ सब ठीक करके वो Adam के पास जाती है, जो उसके साथ रिलेशन कंटिन्यू करने को तैयार नहीं था, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि जैक अब भी जेन को पसंद करता है और वो दोबारा हर्ट नहीं होना चाहता। घर वापस आने पर जेन जैक के साथ अपने सारे रास्ते अलग करती हुई एक न्यू लाइफ स्टार्ट करने का फैसला करती है। लास्ट सीन्स में कुछ मंथ्स बाद जेन के घर का काम शुरू हो जाता है, जहां Adam को फिर देख के जेन और Adam की आंखों में चमक सी आती है। वो दोनों एक दूसरे को भूल नहीं सके हैं और अब एक चांस फिर से लेना चाहते हैं। इसी के साथ मूवी एंड हो जाती है। Thank you for watching.